जय हिंद प्यारे दोस्तों, मैं prakash awasthi कानपुर वाला। प्यारे दोस्तों, आज फिर हम लोग पढ़ेंगे chsl का एक सेट 10/7/2024 का शिफ्ट नंबर 2। इसकी pdf हम अपने TELEGRAM ग्रुप में डाल देते हैं, रेलवे के बच्चे भी इसको देखें। स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। पहला क्वेश्चन आपके सामने कहता है एफ ऑफ पी बराबर दिस वन, तो इसका मान क्या होगा? यानी अगर मुझे एफ ऑफ 2 का मान चाहिए तो यहां पी की जगह 2 रखेंगे तो आएगा साइन दो दूना चार एक्स कॉस दो दूना चार एक्स और बाहर छह आएगा, माइनस चार ऐसे चार रखा है यहां पावर में तो चार दो छह हो जाएगा, तो साइन की पावर सिक्स एक्स हो जाएगा, कॉस की पावर सिक्स एक्स हो जाएगा। अब यहां 10 पावर 0 तो रखोगे तो ये sine square x cos square x तो वो 1 हो जाएगा। बच्चा बच्चा जानता है, नहीं जानता तो सेम पैटर्न क्वेश्चन एसएससी और रेलवे में भर भर के आए हुए हैं। आपको याद होना चाहिए क्या कि साइन की पावर फोर एक्स प्लस कॉस की पावर फोर एक्स का मान one minus two sine square x cos square x होता है, ये याद होना चाहिए। साथ ही साथ ये भी याद होना चाहिए साइन की पावर सिक्स एक्स कॉस की पावर सिक्स एक्स का मान one minus three sine square x और कॉस स्क्वायर एक्स होता है। ये प्यारे दोस्तों आपको याद होना चाहिए, फिलहाल मैं रख नहीं रहा हूं, याद होना चाहिए। इस पैटर्न का जब क्वेश्चन आता है तो लोग x बराबर या तो 0 डिग्री रख देते हैं या 90 डिग्री रख देते हैं, तो 0 रख दो, इसकी वैल्यू 1 हो जाएगी, माइनस चार ऐसे 0 रखोगे तो 1 हो जाएगा और ये प्लस का 10, 16 में से 4 गया 12 आंसर। और अगर आपको नहीं रखना है तो ये वैल्यू उठाकर आप रखेंगे और सॉल्व करेंगे, सब कट पिट आ जाएगा अपने हिसाब से, ऑटोमेटिक ऐसा सेट होता है और आपका आंसर 12 ही आएगा। एक पुलिसकर्मी को एक चोर का पीछा करने के लिए कहा गया। पीछा शुरू करने से पहले पुलिसकर्मी को पता था कि चोर उससे 200 मीटर आगे है, तो चोर पुलिस के बीच की दूरी 200 metre as a distance already given है। 16 की गति से भाग रहा है चोर, पुलिस 20 की गति से, तो एक मतलब चोर 16 पुलिस 20 और सेम डायरेक्शन, तो रिलेटिव स्पीड क्या होता है, 16 20 का अंतर 4 हो जाएगा। लेकिन 4 ये किलोमीटर प्रति घंटा में आया तो मीटर पर सेकंड में तब्दील करने के लिए पांच बटा अठारह का गुणा कर लो, 20 से ये 10 बार में गया, यानी 180 सेकंड के बाद चोर पकड़ जाएगा। 180 सेकंड के बाद। कहता है पुलिसकर्मी द्वारा पकड़े जाने से पहले चोर कितना दूर तक भागेगा।
तो मेरे भाई ऐसा कर लो, पहले समझो इस बात को समझना। देखो चोर यहां से भाग रहा है, पुलिस यहां से, माना चोर मैं हूं पुलिस आप हो, ठीक है, मोटा मोटा। तो मैं यहां से चोरी करके भागा ये, और शुरुआत में मेरे और आपके बीच की दूरी क्या थी, 200 मीटर। लेकिन मुझसे पूछा गया कि Prakash sir आप कितना भागे, यानी जितना समय चोर ने ये दूरी यहां तक तय करने मिली उतना ही समय पुलिस ने यहां तक किया। तो हमसे चोर पुलिसकर्मी द्वारा पकड़े जाने से पहले चोर कितनी दूरी तय किया, तो समय बराबर, यानी पुलिस ने 180 सेकंड लिया तो चोर ने भी यहां से भागने में 180 सेकंड ही लिया, यानी मैंने। कहता भैया दूरी बता दो कितना दूरी चोर भागा यहां से, तो भैया चोर की स्पीड थी 16 किलोमीटर प्रति घंटा, तो 16 पांच बटा अठारह कर लो मीटर पर सेकंड में, क्योंकि हम भागे हैं 180 सेकंड, बस खेल लो। 18 से ये 10 बार में गया, 80 गुणे 10 800 मीटर, यानी इस पॉइंट से यहां तक भागा मैं, तो मैंने 800 मीटर भागा हूं। अगर पुलिस का पूछा जाता तो 800 और 200 हजार होता। उम्मीद है मेरी बात समझ गए होंगे। एक निश्चित धनराशि साधारण ब्याज पर उधार दी जाती है, यदि 2 वर्ष में इतना, 4 वर्ष में इतना, तो वार्षिक ब्याज दर ज्ञात करो। साधारण ब्याज का क्वेश्चन है, बड़े प्यार से करना पड़ेगा और ट्रेडिशनल क्वेश्चन है। 2 साल में कोई पैसा 24,000 हो जाता है और 4 साल में वही पैसा 32,000 हो जाता है। देशवासियों दोनों का अंतर 2 साल, इसका अंतर 8,000, हाँ 8,000, 2 साल में 8,000, तो प्रिंसिपल कोई होगा उसमें 8,000 कम कर दोगे यानी 16,000 प्रिंसिपल होगा। 16,000 प्रिंसिपल है और 2 साल में 8,000, तो एक साल में 4,000 ब्याज मिलेगा इंटू 100, चार सौ बटा सोलह, पच्चीस परसेंट आंसर आ जाएगा। पच्चीस सोलह चार सौ, ठीक है, ढाई सौ और डेढ़ सौ, चार सौ होता। तो क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर 25% आ जाएगा। ये ट्रेडिशनल है, आज की डेट में 99% बच्चों को आना चाहिए अगर जो तैयारी कर रहा है, नहीं स्वयं जिम्मेदार। 5.5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्ध गोले का आयतन हमको चाहिए निकटतम। अर्ध गोले का आयतन होता है 2/3 पाई आर क्यूब होता है। पहले बोलो हाँ, 2/3 ऐसे रखो, पाई की वैल्यू हमको दी गई 3.14 आर, त्रिज्या 11/2 को 5.5 कहते हैं, उसका क्यूब करोगे 1331 अपॉन आठ।
देशवासियों, पेशेंस, सिर्फ पेशेंस। दो से ये चार बार में गया, अब ये इकतीस है तो थोड़ा सा इसको बढ़ा दो क्योंकि निकटतम पूर्णांक और ऑप्शन में काफी अंतर है। अगर मैं इसको ये समझ रहा हूं, सिर्फ एक बढ़ाया है, चार से भाग दोगे, सिर्फ एक बढ़ाया है, वो भी बहुत अंत में। चार तिहाई बारह, चार तिहाई बारह, बारह और तीन से ये ट्रिपल वन, यानी तीन दशमलव एक चार में ट्रिपल वन का गुणा करना है, कर सकते हो। चार बार में चवालीस, समझ गए, चार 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 चार, ये फिर वन वन जोड़ोगे तो पांच, पंद्रह हासिल, फिर तैतीस, समझ गए, चार तीन सात, एक आठ चार, इसका गुणा करोगे तो ये आएगा दशमलव तीन सौ अड़तालीस दशमलव चौवन। तो लगभग में तीन सौ अड़तालीस इज द राइट आंसर, क्योंकि उनचास तो कहीं दिया नहीं गया और हमने यहां हल एक बढ़ाया भी था तो उसका जो इफेक्ट पड़ा होगा वो थोड़ा सा कम, क्योंकि बढ़ाया तो थोड़ा सा कम आंसर आएगा, तो वो दशमलव चौवन, तो तीन सौ अड़तालीस ही इसका राइट आंसर। सबसे सुंदर तरीका ये x बराबर पांच, y बराबर छह, पहले एसएससी मेंस में भी ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं एक जमाने में। दस और छत्तीस अठारह, ये पंद्रह और तीस पैंतालीस, यानी अट्ठाईस अपॉन पैंतालीस, कटता नहीं है एक दूसरे से कुछ भी, तो यही आंसर। डेटा आपको दिख रहा होगा, हाँ दिख रहा है। निम्न तालिका किसी देश में, देश में पांच वर्षों में खदान उत्पादन को दर्शाती है। पिछले वर्ष की तुलना में दो हज़ार बीस और इक्कीस में चावल के उत्पादन में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? दो हज़ार बीस और इक्कीस की बात कर रहा है, दो हज़ार बीस और इक्कीस में चावल यानी राइस चार सौ चालीस, पिछला वर्ष यही होगा, दोनों का अंतर चालीस बटा चार सौ गुणे हंड्रेड यानी दस परसेंट की वृद्धि हो गई। सिंपल क्वेश्चन था, डरना नहीं था डीआई से। टेन परसेंट आंसर। ये क्वेश्चन आया अच्छा बहुत दिन बाद। कह रहा कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, पहले ए निकाल लो। ए का मान है नौ बटा सोलह, डिवीजन लगा है, रिवर्स कर दो, छत्तीस बटा पच्चीस। क्या कुछ कट रहा है? जी हाँ कट रहा है, नौ और चार बार, और कुछ नहीं कट रहा है, यानी इक्यासी बटा सौ आ गया।
बी निकालने गए, सारे कलर बदलेंगे तभी समझ में आएगा। नौ ऐसे डिवीजन में, अभी ये सोलह बटा पच्चीस हो गया और फिर डिवीजन में है तो वो वन बाई छत्तीस हो गया। नौ ऐसे, अब ये रिवर्स हो जाएगा तो पच्चीस गुणे छत्तीस ऊपर हो गया, सोलह नीचे हो गया। काट लो ये चार, ये नौ बार में और ये चार बार में, बाकी फिर कैलकुलेशन देंगे, यानी इक्यासी गुणे पच्चीस बटा चार मैच करेगा तो ठीक है, तो पूरा सजा दो नहीं। सी निकालने गए तो नौ सोलह डिवीजन में, अब ये सोलह बटा पच्चीस है और डिवीजन लगाए तो फिर रिवर्स हो जाएगा, पच्चीस बटा सोलह हो जाएगा और फिर डिवीजन है तो एक बटा छत्तीस आ जाएगा, फिर सॉल्व कर लेंगे। फिर डी वाला नौ बटा सोलह ऐसे लिख देंगे, फिर डिवीजन लगा है तो पच्चीस बटा छत्तीस ऐसे लिख देंगे, ब्रैकेट भी लगा है ना, रिवर्स कर लो, नौ बटा सोलह छत्तीस ऊपर जाएगा, पच्चीस नीचे आएगा। ये नौ बार में, ये चार बार। अब कुछ मैच कर रहा है क्या? नौ गुणे पच्चीस गुणे नौ बटा चार, नौ गुणे पच्चीस ऊपर नहीं है, तो पहले बी और डी देखें भाई जैसा बोला है तो ये दोनों मैच नहीं कर रहे, ये गलत हो गया। फिर सी और डी को देंगे, सी और डी इक्यासी बटा सौ, ये बन ही नहीं रहा है, नीचे सौ, ये भी गलत हो गया। फिर ए और बी को देखो, इक्यासी बटा सौ, ये भी नहीं बनना। ए और डी, और सीधी बात है ये इक्यासी बटा सौ बन गया और ये भी इक्यासी बटा सौ बन गया। The right answer of this one B. और मुझे पहले से मालूम था ए और डी है, फिर भी मैं ऐसे किया और ऐसे ही आपको भी करना है एग्जामिनेशन हॉल में, ठीक है। क्यों पूरा नहीं सॉल्व करना, पहले देखो तो समझो तो उसके बाद इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और थोड़ी सी इसमें एरर है, पहले एरर ये है टाइपिस्ट द्वारा हमारे, ठीक है, ओरिजिनल पेपर में नहीं है। और यहां पर ए के अंकों का योग ज्ञात करना, ठीक है, तो इंग्लिश में भी वही चीज सम चेंज कर लो, आ, फाइंड द सम यहां लगा दो, सम वैल्यू ऑफ ए, या इसके डिजिट का सम निकालना है।
sum of digit A, तो ये बदलाव करने पड़ेंगे। अब खेलते हैं इस क्वेश्चन के साथ। 60 ऐसे रखेंगे, छह बटा पच्चीस, ये दोनों साथ चलेंगे तो रिवर्स हो जाएगा, पंद्रह बटा सोलह ऐसे, आठ बटा तीन ऐसे, प्लस का पांच ऐसे आएगा। ये कैलकुलेट कर लो तो एक माइनस पच्चीस बटा बारह, तो ये माइनस का तेरह बटा बारह, माइनस माइनस प्लस तेरह बटा बारह हो जाएगा, और ये ब्रैकेट लगा लीजिए। अब इसे कैलकुलेट कर लीजिए, आठ से ये दो बार, छह से ये गया, पंद्रह बटा पच्चीस यानी तीन बटा पांच, पांच ऐसे, तेरह बटा बारह ऐसे और साठ ऐसे, तो एलसीएम भी इसका साठ ही आएगा। बारह तीन छत्तीस, साठ पंजा तीन सौ हो जाएगा, साठ पंजा तीन सौ और तेरह पचे पैंसठ, साठ से साठ गया। अब यहां जोड़ोगे तो ऊपर चार सौ एक इसका योग आएगा और इसका डिजिटल सम करोगे तो पांच आएगा। ए के अंकों का योग पांच हो जाएगा। उम्मीद है क्वेश्चन सभी को समझ में आ गया होगा। एक वृत्ताकार पथ की बाहरी और आंतरिक परिधि का अनुपात इतना है, यदि पथ पैंतालीस मीटर चौड़ा है तो आंतरिक वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करो। देखो बाहरी पथ, पथ की बाहरी और आंतरिक यानी two pi R one two pi R two का जो रेशियो है सेवन इज टू सिक्स है। चौड़े की बात हो रही है तो यानी R one minus R two ही पैंतालीस है, ये चीज है, R one minus R two ही पैंतालीस है, तो इन्हीं का रेशियो तो दोनों का अंतर एक, यही पैंतालीस की होगा। हमसे कह रहा है आंतरिक वृत्त की त्रिज्या यानी छह वाले का, क्योंकि बाहर का सात अं-, अंदर का पांच, तो इसका गुणा कर लो, पैंतालीस गुणे छह दो सौ सत्तर आ जाएगा, यानी two seventy is the right answer of this one. Question number नौ का सही आंसर। दसवां नंबर, पी और क्यू किसी काम को बारह और नौ दिन में कर लेते हैं, पी किसी काम को बारह दिन में, क्यू नौ दिन में, तो एलसीएम लोगे तो छत्तीस आ जाएगा। क्षमता पे आए दोस्तों, क्षमता।
तो तीन हो जाएगी और चार। अब देखा यह जाए कि वे साथ मिलकर काम करते हो, तिरसठ हजार रुपए कमाते हैं, पी का हिस्सा क्या होगा? तो भैया अभी तो किसी ने चार दिन, किसी ने दो दिन, किसी ने पांच दिन ऐसा तो काम नहीं किया, तो फिर क्षमता के हिसाब से ही पेमेंट कर दो। हाँ, सात बराबर, इसमें केसेस बनते हैं, सात बराबर तिरसठ हजार के, एक बराबर नौ हजार, तो नाइन के बोल सकते हैं। पी का हिस्सा तो नाइन के का गुणा कर लो, के मतलब थाउजेंड, सत्ताईस के आ गया। Twenty seven thousand is the right answer. Question number दस। वेतन में नौ परसेंट वृद्धि के बाद एक व्यक्ति का वेतन इतना हो जाता है, वृद्धि से पहले उसका वेतन क्या था लगभग। देखो हर बंदे का वेतन एज ए हंड्रेड परसेंट होता है, नौ परसेंट की वृद्धि करोगे तो एक सौ नौ परसेंटेज का हो गया, जो कि तिरसठ सौ रुपया है। अब हमको हंड्रेड परसेंट निकालना है, कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन है मोटा मोटा। देखो थोड़ा सा अगर हम ऑप्शंस के बेसिस चले जाएं, थोड़ा सा ऑप्शन बेसिस चले जाएं, पहले समझो ये नहीं होगा, मान लो इसका दस परसेंट इसमें जोड़ोगे कभी ये इतना नहीं आएगा, इसको रोक दो। पांच हजार का दस परसेंट जोड़ोगे पांच सौ, कभी नहीं आएगा, ये नहीं आएगा। तो ईमानदारी से सॉल्व करोगे तो फाइव सेवन सेवन नाइन लगभग में आएगा, समझ गए ना, निंजा टेक्निक। भाई एक सौ नौ है, हम दस परसेंट बढ़ा दे रहे हैं, यानी एक सौ दस परसेंट मान ले रहे हैं। पांच हजार का दस परसेंट पांच सौ जोड़ोगे कभी नहीं आएगी वैल्यू, चार नहीं समझ, उसके आस पास नहीं भटक रहा तो मुद्दा ही खत्म। तो ये हो जाएगा फाइव डबल सेवन नाइन। ये निंजा टेक्निक है। मजा नहीं आया सर? मजा मिलेगा। आप तिरसठ सौ ऐसे करो, एक सौ नौ से भाग दे दो और हमें सौ परसेंट चाहिए तो दो जीरो लगा के बस इसको सॉल्व करो। हाँ पांच, समझ गए, नौ पना पैंतालीस, फिर पांच आया, बारह में से आठ, फिर जीरो और ये सात, सत्तावन से एक ही वैल्यू है वो भी यही। अब पूरा सॉल्व घर पे करो, एच डब्ल्यू। एक विक्रेता बारह हजार सौ रुपए में बीस दर्जन केले खरीदता हो, तीन सौ पचास से पांच दर्जन बेचता लाभ, बीस से भाग दे दो तो एक दर्जन कितने का पड़ेगा, साठ रुपए का। तीन सौ पचास में पांच से भाग दे दो, एक दर्जन कितने में बेचा, सत्तर में। साठ की चीज सत्तर में बेची, यानी छह की चीज सात में, एक बटा छह गुणे हंड्रेड, सोलह से ही दो बटा तीन परसेंट का उसको क्या होगा, लाभ होगा। Sixteen point six six percent as a क्या होगा, प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट। यही क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर।
समद्विबाहु त्रिभुज एबीसी में एक समद्विबाहु त्रिभुज बना लीजिए। समद्विबाहु त्रिभुज में दो भुजाएं बराबर होती हैं, यानी ये दोनों भुजाएं बराबर होंगी अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। हाँ, तो ये नामकरण भी वो कह रहा है एबीसी है और बोल भी रहा है कि ए बी ए सी के बराबर है। फिर कहता है डी त्रिभुज के अंदर एक बिंदु है जिसे B A D twenty degree, D एक बिंदु है बी ए डी, यानी ऐसा बनाओ ऐसा, हाँ अब कह दो यहां बना दो तो वो ज्यादा एंगल प्रतीत होगा, ठीक है, बिल्कुल ऐसे, चलो थोड़ा सा अच्छा ही बना देते हैं, यहां ले आते हैं बस। बी ए डी हमसे कह रहा बीस डिग्री है, बी ए डी, ठीक है, जैसा बोल रहा है वैसे ही करेंगे। और डीसीबी के बराबर है, डी सी बी के बराबर है, देखो नशेबाजी यहां कह रहा है ये बी ए डी बैट इतना डीसीबी के बराबर है, डीसीबी के बराबर है, ये भी बीस डिग्री हो जाएगा। ठीक कहता है C A D, C A D अस्सी डिग्री है। मैं कुछ नहीं कर रहा हूं, क्वेश्चन कह रहा है। तो एबीसी का मान ज्ञात कीजिए। अब मेरे भाई एक चीज अच्छे जानते हो कि ये हो गया सौ, और समद्विबाहु त्रिभुज यानी आधार के दोनों कोण बराबर होंगे। सौ एक सौ अस्सी में से सौ गया तो अस्सी आया, अस्सी का आधा चालीस, यानी ये चालीस, ये भी चालीस, तो बीस तो ये, तो बीस ये हो जाएगा। और हमसे एबीसी का मान बोल रहा है तो चालीस डिग्री आंसर, सिंपल क्वेश्चन, ठीक है। डीआई ग्राफ दो कंपनी ए और बी द्वारा छह वर्षों की अवधि में अर्जित लाभ प्रतिशत दर्शाता है। यदि वर्ष दो हज़ार बारह में कंपनी ए की आय इतनी लाख तो उस वर्ष का व्यय कितना है। देखो ये 6.425 लिखा है, उस वर्ष का व्यय कितना है, और जो ग्राफ है वो अर्जित लाभ प्रतिशत दर्शा रहा है। दो हज़ार बारह में कंपनी ए की आय इतना है तो वर्ष का लाभ व्यय कितना है। देखो आय का मतलब इनकम हुआ, जैसे मान लो दस लाख मैंने बिजनेस स्टार्ट किया, पंद्रह लाख आ गए, तो पंद्रह लाख आ गए तो दस लाख एक्सपेंडिचर, पांच लाख प्रॉफिट, ओवरऑल पंद्रह लाख मोटा मोटा। तो यहां पर दो हज़ार बारह में कंपनी ए की आय इतना, तो उस वर्ष उसका व्यय कितना। कंपनी ए स्टार्ट टाइम में दो हज़ार बारह ये वाला, यानी पैंतालीस परसेंट उसका लाभ है।
तो देखो हमने बिजनेस में लगाया जो भी पैसा वो एज ए 100% लगाया और 45% लाभ हुआ, यानी 145% पैसा हमारे पास आना चाहिए मोटा मोटा। वो वैल्यू है 6.425। उसका व्यय तो बिजनेस में हमने 100% लगाया तो ये पैसा लगाया, इतना आया, 100% का मान चाहिए मोटा मोटा, और यही एज ए हमारा क्या हो जाएगा, एक्सपेंडिचर हो जाएगा। अब कैलकुलेट करना है, कुछ नहीं, या तो 145 से भाग दो फिर दो ठो जीरो लगा लो। हाँ ज्यादा सोचोगे दशमलव दशमलव सब भूल जाओ, वो सब मेंटेन कर लेंगे हम लोग। हाँ, 145 से भाग, ज्यादातर चार ही है, चार से ही गुणा कर लो, आ, 20 और 56 और 2 58, दो ऐसे आया, 5 इधर को उतार लो, 14 में से 6, 625। फिर कितनी बार में, 5 बार में ज्यादा हो जाएगा, फिर से 4 ही आएगा। 2 बार 4 से सिर्फ ये ऑप्शंस हमारा चल रहा है। अगर इसको आप ईमानदारी से कैलकुलेट कर रहे हो तो कर लेना बैठ के, समय समय होता है घर में बैठ के, समझ गए, लॉजिक तो समझिए। आंसर इसका 4.43 आ जाएगा, क्योंकि 44 से यही दो हैं, फिर 100 का गुणा करो वो अपने आप जो भी वैल्यू आएगी सब मेंटेन हो जाएगा। तो A is the right answer, ठीक है। इससे भाग देके फिर 100 का गुणा कर लेना, then you will get the right answer. दशमलव मेंटेन कर लेना, समझ गए, पूरा नहीं करेंगे। बिंदु ए से एक रेखा खींची गई, बिंदु बी से बी पर वृत्त की स्पर्श रेखा, बिंदु ए से वृत्त पर एक छेदक रेखा भी खींची गई। क्या कराना चाहता हूं, 15 नंबर क्वेश्चन। बिंदु ए से एक रेखा खींची गई जो बिंदु बी पर वृत्त की स्पर्श रेखा है। देख लो दया, बिंदु ए से एक रेखा खींची गई और स्पर्श रेखा, और बिंदु ए से वृत्त पर एक छेदक भी खींचा गया जो सी डी पे काट रहा है, छेदक। ए बी बराबर 42 के, ए सी बराबर 21 के, ए बी और सी डी के बीच का अनुपात, यानी पहले ये एक्स निकाल लो, तो इसमें तो प्रॉपर्टी लगती है, सिंपल हो गया। प्रॉपर्टी क्या लगेगी, ए बी का स्क्वायर बराबर ए से सी इंटू ए सी डी, ये बयालीस गुणे बयालीस हो गया, ए सी इकतालीस हो गया, और ए डी जो होगा वो इक्कीस प्लस एक्स होगा। 21 से ये दो बार में गया, चौरासी इक्कीस यानी तिरसठ आ गया, एक्स का मान तिरसठ। और हमसे कहता है ए बी यानी बयालीस और सी डी यानी तिरसठ का रेशियो इक्कीस, यानी two is to three answer. Simple सरल क्वेश्चन, लेकिन कब, जब हम इसको पढ़ पाए सही से।
पहले तो हमको खुद नहीं समझ में आया था करना क्या, समझ गया। चार सेंटीमीटर भुजा वाले घन को दो सेंटीमीटर भुजा वाले घनों में काटा गया, यानी दोनों का आयतन बराबर कर दो, तो छोटे घनों में से एक का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बड़े घनों के कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल के बराबर है। अनुपात देखो यहां कुछ करना ही नहीं, चार सेंटीमीटर भुजा का पहला घन है और दो सेंटीमीटर भुजा वाला घनों में काटा गया, छोटे घनों में से एक का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल तो सिक्स ए स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर, बड़े घन का जो कि चार तो सिक्स ए स्क्वायर यानी चार का स्क्वायर, रेशियो छह से छह गया चार सोलह यानी वन इज टू फोर। मुद्दा खत्म, फर्जी क्वेश्चन बच्चों को डराने के लिए। क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित पाई चार्ट मानव शरीर में घटकों के वितरण को दर्शाता है। कहता है प्रोटीन और अन्य घटकों के वितरण को दर्शाने वाले क्षेत्र का केंद्रीय कोण क्या है? प्रोटीन और अन्य, प्रोटीन और अन्य, तो प्रोटीन और अन्य ये, ये टोटल तीस परसेंट। बच्चा बच्चा जानता है कि हंड्रेड परसेंट बराबर तीन सौ साठ डिग्री, क्योंकि डिग्री में कन्वर्ट करना है। अगर तीस डिग्री हमें लाना है, तीस परसेंट सॉरी, कुछ नहीं करना, एक जीरो, दस में तीन का गुणा तो छत्तीस में भी तीन का गुणा एक सौ आठ डिग्री हो जाएगा। डिग्री में आंसर लाना है एक सौ आठ, सिंपल सरल। ये कुछ ज्यादा चल रहे हैं क्वेश्चन। दुकानदार ए किसी वस्तु को पच्चीस परसेंट अधिक मूल्य पर अंकित करता है और पंद्रह परसेंट छूट देता है। उसी वस्तु पर दुकानदार बी बीस परसेंट मूल्य अंकित करता है, बारह परसेंट छूट देता है। लाभ के प्रतिशत में किसने सबसे बेहतर सौदा है? मतलब दोनों वस्तु एक है तो आप दो बार ये लगाओ पहले x plus y x y upon hundred, पहले पच्चीस परसेंट बढ़ाया फिर पंद्रह परसेंट की छूट दी, माइनस दोनों का गुणा करोगे तो पचहत्तर सात तीस सैंतीस, सौ से भाग ये तो अट्ठारह, पच्चीस में से अट्ठारह गया, उन्नीस घटा दो, छह आएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव परसेंट। ये भी ए का है, ए का है, ये ए का प्रॉफिट है, प्रॉफिट है। और बी क्या कर रहा है, बीस परसेंट अधिक अंकित करता है, फिर बारह परसेंट की छूट देता है, फिर दोनों का गुणा दो सौ चालीस बटा यानी टू पॉइंट फोर, बीस में से तेरह घटा दो, नहीं पंद्रह घटा दो, पांच, फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट ये बी।
तो हमसे कह रहा है लाभ प्रतिशत के संदर्भ में किसे बेहतर सौदा मिलता है, वह उस वस्तु को कितने प्रतिशत लाभ पर बेचता है। अब बता दो सौदा किसमें अच्छा है। तो सौदा मेरे दोस्त, सौदा ए का अच्छा है क्योंकि ए को मिल रहा है 6.25% का लाभ, बी को ये नहीं समझे। आजकल क्या है, कस्टमर ज्यादा डिस्काउंट माँगता है, समझे नहीं, बिना डिस्काउंट के उसका काम ही नहीं चल रहा है। एक हम दुकानदार थे, हमारा नाम है लल्लू भैया, आप थे टैलेंटेड भैया, आपका नाम टैलेंटेड, हम है लल्लू। तो आपने टैलेंटेड भैया, आपने क्या किया, वस्तु का दाम 25% बढ़ा दिया और मार्केट में फैला दिया 15% छूट, 15% छूट। हम थे लल्लू भैया, हमने दाम 20% बढ़ाया पर हम छूट 12% दे रहे हैं। तो कस्टमर एक तरीके से मेरे पास कम आएगा, आपके पास ज्यादा, क्योंकि वो ये नहीं देख रहा कि मैटर अंदर का क्या, वो कह रहा वो 15% छूट दे रहा, आप 12%, बाकी वो कैलकुलेट ही नहीं कर रहा है, समझ गए, मोटा मोटा, भले हम सस्ता, मतलब हम कम कमा रहे हैं, वो ज्यादा कमा रहा है, लेकिन मतलब आप लल्लू है ना, तो आपने 25% बढ़ाया, 15% छूट दिया, ओवरऑल खेला तो 6.25% उसी आर्टिकल पर। हमने 20% बढ़ाया, 12% छूट, दोनों का गुणा बटा 100, यानी हमें 5.6%। लेकिन कस्टमर आपके पास आ रहा है क्योंकि वो सिर्फ 15% की छूट देगा। समझ गए कि नहीं समझ गए? मार्केट स्ट्रेटजी है और थोड़ा लाइट स्ट्रेटजी है, लाइटें अच्छी होनी चाहिए। शोरूम अगर खोल लो, दुकान खोल लो, लाइटें चमाचम होनी चाहिए, साफ सुथरे कपड़े पहनने चाहिए और दो चार रिश्तेदारों को दुकान में बुलाना चाहिए जब नहीं खुली हो। हाँ, कस्टमर देखकर ही कस्टमर आता है। दो चार रिश्तेदार, पड़ोसी अड़ोसी, व्यवहार बनाओ, भले पंचायत करने आए दुकान के अंदर बैठेंगे, दूसरा कस्टमर देखेगा और उनको थोड़ा सा कह दो भैया थोड़ा सा सहयोग दे दो साड़ी पलटने में, ये साड़ी अच्छी, वो ऑटोमेटिक कस्टमर पे कस्टमर बिजनेस। जब किसी संख्या में 12 घटा दिया जाता है तो 40% हो जाती है। हर संख्या अपने आप में 100% होता है। इसमें चालीस, ए, 12 घटा दिया तो वो अपने आप का 40% रह गया, तो दोनों का अंतर 60% बराबर 12 की दया। हर चीज अपने आप में 100% होती है। 12 का भाग दो 5%, 5% बराबर 1 के 20 का गुणा करोगे तो 100% की वैल्यू 20 के हो जाएगी। ठोको लाई, ठोक ठोको। अच्छा आंसर देखो, भावनाओं में बह गया। आगे कह रहा है उस संख्या का दो तिहाई ज्ञात करो, ए, दो बटा पांचवा, तो 20 का दो बटा पांच, पांच से ये गया 4 बार में, 8 आंसर आएगा। ठीक है, फिर ठोको लाइक के चक्कर में 20 आंसर मार देता मैं, समझ गया। तो 8 इज द राइट आंसर। वो पढ़ लिया ऊपर पांचवा मुझे नजर आ गया। ये क्वेश्चन प्यारे दोस्तों आ, पेपर में ऑब्जेक्शन करने के लिए आया था। ठीक है, जो इसका आंसर है।
पेपर में ऑप्शंस कोई और था, मतलब इसमें सबको नंबर फ्री मिलेंगे, बाकी अभी जो हम कर रहे हैं बस वही है, मुद्दा खत्म। यहां कहता है, क्या कहता है, whose center are separated by a distance of this one, और हमसे इंग्लिश में बोला है डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट ज्ञात करो। इंग्लिश के शब्द को मैं पढ़ रहा हूं, the length of direct common tangent to circle of radii this one whose center are separated by distance this one. DCT आप अच्छे से जानते हो, डीसीटी क्या होता है, under root D square R one minus R two का होल स्क्वायर। तो 40 का स्क्वायर ऐसे और R one minus R two, चौदह में से 5 गया 9 का स्क्वायर ऐसे, ये अंडर रूट उनचास हो जाएगा और साथ में 31 भी ले आएगा। कुछ भावनाओं में तो नहीं पा, 14 में से 5 गया 9 आया, 9 का स्क्वायर हुआ 40 49 31, बस आंसर या तो सेवन रूट थर्टीन आंसर होगा, थर्टी वन होगा, ठीक है, या उनचास गुणे इकतीस कर लो, नौ ऐसे अट्ठा सत्ताईस चार, सत्ताईस चार बारह तीन पंद्रह, या ऐसे कर लो, चाहे रूट पंद्रह उन्नीस ऐसे कर लो। तो इसका राइट आंसर फिर रूट पंद्रह उन्नीस हो जाएगा। This is the right answer of this one, question number 20 का आंसर, ठीक है, यही प्यारे दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसमें सभी को नंबर बंटने चाहिए, सीधी सी बात है, क्लियर। कहता है दिया गया पाई चार्ट अहमदाबाद जंक्शन से विभिन्न जिलों में यात्रा करने वाले यात्रियों की कुल संख्या परसेंटेज में है। अहमदाबाद जंक्शन से विभिन्न जिलों में यात्रा करने वाले यात्रियों की कुल संख्या 8000 है। अहमदाबाद से सूरत, बड़ौदा, ये सब गुजरात के हैं, और भावनगर तक यात्रा करने वाले यात्रियों की औसत संख्या क्या थी? तो भावनगर, बड़ौदा और सूरत। तो पहला भावनगर में 23% है, सूरत 18% है और बड़ौदा तेरह परसेंट। वो नजर नहीं आ रहा होगा, अब आ रहा होगा, सब जोड़ लो, छत्तीस अठारह, ओवरऑल चौवन परसेंट, चौवन का औसत अठारह परसेंट आया, चौवन में तीन से भाग दोगे अठारह परसेंट, अठारह परसेंट किसका, आठ हजार का। परसेंटेज दो जीरो खा जाएगा, अठारह अट्ठे चौदह सौ चालीस आंसर हो जाएगा। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर इक्कीस का राइट आंसर आपके सामने प्यारे देशवासियों, बोलो हाँ। ठीक है, एक लंबवृत्तीय शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल इतना है, यदि इसकी त्रिज्या इतनी है तो शंकु का आयतन, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल शंकु का जो कि पाई, पाई आर एल होता है, जो कि बीस पाई है, पाई से पाई गया, आर एस से त्रिज्या चार दी गई हमको, तो एल चाहिए, एल इंटू चार जो कि ट्वेंटी के, एल बराबर पांच। प्यारे दोस्तों ये शंकु हो गया, तिर्यक ऊंचाई पांच हो गई, त्रिज्या चार हो गई, तो ट्रिपलेट्स तीन चार पांच लग जाएगा। आयतन चाहता है तो शंकु का आयतन एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, चार का स्क्वायर सोलह एच तीन, हैप्पी बर्थडे, सोलह pi is the right answer. एक चुनाव में तीन उम्मीदवार थे, पहले उम्मीदवार को चालीस परसेंट वोट मिला, दूसरे को पैंतीस परसेंट, कुल इतना, तो तीसरे को कितना मिला? चालीस पैंतीस पचहत्तर, तो बचा पच्चीस परसेंट, तो तीसरे को पांच, पचास हजार का पच्चीस परसेंट यानी एक बटा चार, साढ़े बारह हजार वोट मिला। फर्जी क्वेश्चन। पी की शादी पंद्रह साल पहले हुई थी, पी फॉर Prakash sir, पर अभी पांच छह साल पहले हुई थी बेटो। आज उसकी उम्र उसकी शादी के समय की उम्र का आठ बटा पांच है। देखो आठ बटा पांच, पांच पास्ट की थी, आठ प्रेजेंट की थी, दोनों का अंतर तीन और यही पंद्रह की। यानी आज मैं चालीस साल का था, हम्म, हम्म, और पंद्रह साल पहले मैं पच्चीस साल का था। ठीक है भाई, जैसा बोल रहा है वैसा। फिर कहता है वर्तमान में उसके बेटे की उम्र उसकी उम्र का एक बटा पांच, यानी मैं जब चालीस का होऊंगा तो मेरा बेटा आठ साल का हो जाएगा। हाँ, ये कंडीशन बिल्कुल सही है कि जब मैं चालीस का होऊंगा तो मेरा बच्चा आठ या नौ साल का हो जाएगा, ये सत्य है। चार साल पहले उसके बेटे की उम्र पी की उस वर्ष उस समय की उम्र के अंश के रूप में, चार साल पहले, आज मेरा बेटा आठ का है तो चार साल पहले चार का होगा, और चार साल पहले मैं भी छत्तीस का, तो रेशियो वन बाई नाइन हो जाए। तो right answer of this one, one by nine. और ट्रेडिशनल क्वेश्चन भर भर के हर किताबों में मिलेगा आपको ये पैटर्न का क्वेश्चन, थोड़ी सी भाषा बदली है उसने और, और कुछ नहीं।
दस किलोग्राम चावल इतने का खरीद दर से खरीदती है और बीस किलोग्राम इतने की दर से, उसके लिए चावल के कुल मिश्रण की प्रति किलोग्राम लागत क्या है? देखो दस अट्ठासी रुपया के हिसाब से, बीस एक सौ सत्तासी, जीरो से जीरो काट लो, वन इस टू टू का रेशियो, तो अट्ठासी ऐसे कर लो, एवरेज निकाल लो, छत्तीस एक सैंतीस, तीन सौ चौहत्तर और तीन से भाग दे दो बस, आठ चार बारह, पंद्रह एक सोलह हासिल एक, तीन एक चार, चार सौ बासठ बटा तीन से, बाकी भूल चूक लेनी देनी, चौदह तेरह बयालीस, पंद्रह पंद्रह, एक सौ चौवन आएगा, चौदह तेरह बयालीस ही होता है, पंद्रह तेरह पैंतालीस होता है, ठीक है, एक सौ चौवन सिंपल, इसको ऐसे ही कर लेंगे, सबसे सुंदर तरीका। ये सेट कंप्लीट हो गया है, इसकी पीडीएफ TELEGRAM ग्रुप में मिल जाएगी। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए, सपोर्ट और प्यार जरूर दिखाइए। धन्यवाद आप सभी का तहे दिल से।